डियर स्टूडेंट्स, आज हम ट्वेल्थ के एक नए टॉपिक अनुवांशिकी पर चर्चा करेंगे, Genetics पर। तो सबसे पहले हमको ये समझना पड़ेगा कि अनुवांशिकी है क्या। आपने कभी देखा होगा कि एक ही माता-पिता के कई संतान अलग-अलग रूप रंग वाले होते हैं, और कभी-कभी ऐसा भी होता है कि माता-पिता के जो संतान होते हैं उनमें कुछ ऐसे भी कैरेक्टर पाए जाते हैं जो माता-पिता के जैसे होते हैं और कुछ ऐसे कैरेक्टर पाए जाते हैं जो माता-पिता के जैसे नहीं होते। आखिर इसकी क्या वजह है, क्या कारण है इसका? इन कारणों के बारे में जानने के लिए ही हम आनुवांशिकी को पढ़ते हैं। आनुवांशिकी विज्ञान की वैसी शाखा है जिसके अंतर्गत एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में स्थानांतरित होने वाले गुणों को ट्रांसफरेबल कैरेक्टर का अध्ययन किया जाता है, और ऐसे गुण जो वन जनरेशन से दूसरे जनरेशन में स्थानांतरित होते हैं उनको हम कहते हैं हेरिडिटी कैरेक्टर, यानी कि अनुवांशिक गुण, पैतृक गुण भी हम इसको कह सकते हैं। और ये जो घटना होती है इसको हम कहते हैं अनुवांशिकता। सबसे पहले ऑस्ट्रिया के ब्रुन नामक मठ के एक पादरी जिनका नाम था जॉन ग्रेगर मेंडल, उन्होंने आनुवांशिकी के क्षेत्र में कुछ काम किया और कुछ काम करने के बाद उन्हें जो परीक्षण करने के उपरांत जो रिजल्ट प्राप्त हुए, उन परिणामों के आधार पर उन्होंने जो कॉन्सेप्ट दुनिया के सामने रखा, उसी कॉन्सेप्ट को हम Genetics की अवधारणा कह सकते हैं। और इन्हीं वजह से जॉन ग्रेगर मेंडल को फादर ऑफ टैक्सोनॉमी कहा जाता है। अब यहाँ समझने वाली बात यह है कि मेंडल ने ऐसा कौन सा बात कर दिया जिसकी वजह से उन्हें आनुवांशिकी का पिता यानी फादर ऑफ Genetics के नाम से जाना जाता है। तो सबसे पहले आइए जानते हैं कि मेंडल ने क्या किया। मेंडल ने सबसे पहले मटर के पौधों का चयन किया और मटर का पौधा, गार्डन मटर जो होता है, उसको उन्होंने अपने गार्डन में उगाया और उसमें विभिन्न प्रकार के मटर के साथ उसको आपस में क्रॉस कराया, जिसके परिणाम स्वरूप तरह-तरह के उस प्रयोग के आधार पर कुछ परिणाम प्राप्त हुए, जो परिणाम आगे जाकर के आनुवांशिकी की नींव बने। तो अब सवाल यह उठता है कि मेंडल ने मटर का प्रयोग क्यों किया, मटर का ही चयन क्यों किया। अब इसकी तीन वजहें हैं। पहली वजह यह है कि अगर मेंडल मटर के प्रयोग नहीं करते और इसकी जगह पर किसी दूसरे पौधे के बारे में अगर प्रयोग करते जिसकी आयु अधिक होती, तो कई साल लग जाते मेंडल के एक्सपेरिमेंट में। दूसरी वजह यह है कि वनस्पति जगत में पाए जाने वाले लाखों करोड़ों वनस्पतियों में मटर में बहुत ज़्यादा विविधता पाई जाती है, जैसे कि गोल तथा झुर्रीदार बीज वाले मटर, बैगनी तथा सफ़ेद फूल वाले मटर। अब देखिए, मटर में एक गोल बीज होता है, दूसरा झुर्रीदार बीज होता है, तो ये तो हो गया उसके आकार के आधार पर अंतर। उसके बाद एक बीज ऐसा होता है जो कि पीला होता है, दूसरा बीज ऐसा होता है जो कि हरा होता है। तो अब देखिए, ये डिफरेंस आ गया रंग के आधार पर। उसके बाद उसके फूल में चलते हैं, एक का फूल होता है सफ़ेद, दूसरे मटर का फूल होता है बैगनी, तो यह फ्लावर के। उसके बाद उसका पट्टा जो होता है मटर का, जिसको हम फली कहते हैं, एक में चिपटी होती है, एक में फूली हुई फली होती है, तो उसके आधार पर हम इसमें डिफरेंस कर सकते हैं। उसके बाद है कि पौधे एक अक्षीय होते हैं, एक शीर्षस्थ होते हैं, तो पौधे के स्ट्रक्चर के आधार पर एक मटर का पौधा लंबा होता है, एक मटर का पौधा बौना होता है। तो इस तरह से मटर में बहुत सारे डिफरेंसेस पाए जाते हैं। अब मेंडल ने इन डिफरेंसेस को सात अलग-अलग डिफरेंसेस का अध्ययन किया, सात जोड़ी लक्षणों का अध्ययन किया। ये सात जोड़ी लक्षण मैंने अभी बताया आपको कि गोल और झुर्रीदार बीज, उसके बाद पीले तथा हरे बीज, लाल तथा सफ़ेद बीज, उसके बाद जो है सो फूली हुई फली और चिपटी हुई फली, हरी तथा पीली बीज, अक्षीय तथा शीर्षस्थ पौधे और लंबे तथा बौने पौधे। ये इस तरह के लक्षणों का उन्होंने मटर के पौधों का चयन किया। अब तीसरी बात क्या है कि मटर के पौधे को कहीं भी उगाया जा सकता है, छोटे से छोटे जगह में भी उगाया जा सकता है, इसलिए एक्सपेरिमेंट करने में उनको आसानी हुई। अब मेंडल ने जब एक नई चीज़ को देखा, एक नई चीज़ को समझा, एक नया प्रयोग किया, तो उसके आधार पर उन्होंने कुछ नए नए वर्ड्स बनाए, कुछ टेक्निकल शब्द बनाए। और ये टेक्निकल शब्द, मेंडल के टेक्निकल शब्द जो हैं ये हैं एलीलोमॉर्फ, जिसको हम एलील कहते हैं। उसके बाद है प्रभावी गुण यानी कि डोमिनेंट कैरेक्टर, अप्रभावी गुण यानी रेसिस कैरेक्टर, उसके बाद एकल लक्षण यूनिट कैरेक्टर, उसके बाद समलक्षणी जीनोटाइप, समजीनी समलक्षणी यानी फिनोटाइप, समजीनी जीनोटाइप, समयुग्मज यानी होमोजाइगस और विषम युग्मज यानी कि हेट्रोजाइगस। अब यहाँ समझने वाली बात यह है कि भाई इन शब्दों का प्रयोग हम कहाँ और किस तरह से करते हैं और इसका अर्थ क्या होता है, तो आइए जानते हैं उसके बारे में। एलील जीवों में स्थित विपरीत, जीवों में स्थित विपरीत <clears throat> गुणों के जोड़े को हम एलील कहते हैं। अब इन एलीलों को जब आपस में क्रॉस कराते हैं, जैसे उदाहरण के लिए हम मान लेते हैं कि मटर के लंबे पौधे को और मटर के बौने पौधे को जब हम क्रॉस करते हैं तो यह जो लंबा पौधा है इसको लंबे कैरेक्टर के लिए कैपिटल टी टी का इस्तेमाल किया जाता है और बौने कैरेक्टर के लिए स्मॉल टी टी का इस्तेमाल किया जाता है। तो ये जो कैरेक्टर है, इस कैरेक्टर को हम जो जानते हैं, इसको हम एलील के माध्यम से जानते हैं। अब जब इसको हम क्रॉस करेंगे तो नेक्स्ट जनरेशन में जाकर के इसमें एक ऐसा होगा जो दिखेगा और एक ऐसा होगा जो नहीं दिखेगा। जो नहीं दिखेगा वो अप्रभावी कैरेक्टर है और जो दिखेगा वह प्रभावी कैरेक्टर है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मानते हैं कि हम अगर किसी लॉन्ग प्लांट्स को किसी शॉर्ट प्लांट्स के साथ क्रॉस कराते हैं तो फिर फर्स्ट जनरेशन में सारे के सारे प्लांट्स जो कि मटर के हैं वो सारे के सारे प्लांट्स लंबे हो जाते हैं। तो इस तरह से हमें डोमिनेंट कैरेक्टर आया। अब डोमिनेंट कैरेक्टर जो है वो दिख रहा है और जो रेसिस यानी रिसेसिव कैरेक्टर है यानी कि अप्रभावी गुण है वो नहीं दिख रहा है। लेकिन अगली पीढ़ी में जाकर के एफ टू जनरेशन में जब हम एफ वन वाले को फिर से क्रॉस करेंगे, जब सारे लंबे पौधे को जो कि एफ वन में पैदा हुए हैं उनको हम जब हम क्रॉस करेंगे तो नेक्स्ट जनरेशन में जाकर के वो पौधे जो कि प्रभावी हैं वो भी और अप्रभावी हैं वो भी दोनों दिखेंगे। मगर एक महत्वपूर्ण बात यहाँ जानने वाली यह है कि जो अप्रभावी होंगे उनकी संख्या कम होगी और जो प्रभावी होंगे उनकी संख्या ज़्यादा होगी। अब जो प्रभावी हैं, अब जब मेंडल के लंबे मटर वाले जो प्रयोग हम करते हैं, बौने मटर वाले जो प्रयोग करते हैं, उसमें जो लम, उसमें जो लंबे का जो कैरेक्टर है, लंबे की जो संख्या है वह है थ्री और जो बौने की संख्या है वह है वन। तो फिनोटाइप हो गया थ्री इस टू वन। लेकिन एग्जैक्ट में लंबा कितना है? एक है प्योर लंबा, दो है हाइब्रिड लंबा और एक है शुद्ध बौना यानी प्योर शॉर्ट। तो इस तरह से उसका फिनोटाइपिक सॉरी जीनोटाइपिक रेशियो हो जाता है one is to two is to one. तो इस तरह से अब एक चीज़ आ गया कि होमोजाइगोट क्या है, हेटेरोजाइगोट क्या है। तो होमोजाइगोट का मतलब होता है यह उस युग्म युग्मज को कहते हैं जिसमें बनने में ऐसे युग्मक भाग लेते हैं जिनमें गुणसूत्रों एवं जीन की संरचना एक समान होती है, और जिसमें नहीं होती है वो विषम युग्मक हो गया। अब मेंडल ने अपने प्रयोग में किया क्या क्या भाई, मटर के साथ क्या किया? मेंडल ने एक संकर क्रॉस किया, फिर दो संकर क्रॉस किया, यानी एक संकर क्रॉस को हम एक जीन की वंशागति कहते हैं और दुई संकर क्रॉस को हम दो जीन की वंशागति कहते हैं, यानी कि monohybridcross और डाई हाइब्रिड क्रॉस। तो क्या होता है monohybridcross और क्या होता है डाई हाइब्रिड क्रॉस, इसको आप हमारे अगले वीडियो में देखेंगे। धन्यवाद।